Hello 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 check, hello hello, okay. Question number two done हो गया, वन बन गया सबको, टू भी बन गया होगा, ठीक है। जो बनते जा रहे हैं उनमें वन टिक करते जाइए। क्वेश्चन नंबर थ्री पे देखिए,
कहना कि
हाँ जी, अब इसको लिख करके आपको करना पड़ेगा। ये सोचिए आपकी बिना लिखे इस क्वेश्चन को कर लें तो आप नहीं कर पाएँगे। माना कि एन प्राकृत संख्याओं का समुच्चय है, यदि एन क्रॉस एन में परिभाषित एक संबंध ऐसा हो कि A B C D equal to A D plus B C, B C plus A D है, तो सिद्ध कीजिए कि एक तुल्यता संबंध है। देखिए भैया, इस क्वेश्चन के बारे में मैं कुछ आपको बहुत बढ़िया बढ़िया बात बता देता हूँ। ये क्वेश्चन जो है number one N cross N में बन रहा है, मतलब एक तरफ प्राकृत संख्या है इनपुट के लिए और एक तरफ क्या है प्राकृत संख्या आउटपुट के लिए, ठीक है। ये क्वेश्चन सीबीएसई में आया है और इसलिए एमपी बोर्ड में ऐसा डिफिकल्ट क्वेश्चन आने के चांसेस कम रहते हैं, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं दिया जाता है, फिर भी है तो बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे पहला रिलेशन दे रहा है कि ए बी सी डी, मतलब यहाँ पर आपको पेयर में एलिमेंट लेने हैं, ठीक है जी। मतलब यहाँ पर जो एलिमेंट आएँगे वो सिंगल सिंगल नहीं आएँगे सेट ए में, जो एलिमेंट आएँगे वो किसमें आएँगे, पेयर में। मतलब यहाँ पर एक एलिमेंट है पेयर का ए बी और एक एलिमेंट है पेयर का सी डी। बोलो तो पहला एलिमेंट यहाँ पे अभी तक आप देखते थे ए था, बट इस बार पहला एलिमेंट क्या है, ए बी, दूसरा एलिमेंट क्या है, और ए बी और सी डी में जो रिश्तेदारी बनती है वो किस तरीके से बनती है, वो कैसी रिश्तेदारी बनती है।
A B
देखो एक एलिमेंट है ए कॉमा बी और वो रिलेट कर रहा है दूसरे एलिमेंट सी कॉमा डी के साथ, तो रिश्तेदारी कुछ ऐसी बन रही है कि ए डी शुरू वाला और लास्ट वाला, A D B plus C, A D B plus C कहाँ से आया, यहाँ से, ये देखो equal to B C A plus D, मतलब कोने वाले का गुणा और बीच वाले का सम इक्वल टू बीच वाले का गुणा और कोने वाले का सम, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं, सबसे पहले इस रिश्तेदारी को देखते हैं इसके लिए ए बी के लिए, खुद के लिए। अब महसूस करो क्योंकि इनपुट में ही दो एलिमेंट है तो अकेले ए नहीं ले सकते हो, नहीं तो तुम कहने लग जाओ कि भैया सर ए क्यों नहीं लिया, हर बार तो एक ही एलिमेंट लेते हो, क्योंकि इस बार एलिमेंट ही किसमें है, पेयर में है। तो ए कॉमा बी जो है पहला एलिमेंट ए कॉमा बी जो फ़र्स्ट एलिमेंट है, जो कि रिलेशन में बैठा हुआ है, जो कि नेचुरल नंबर में बैठा हुआ है A comma B A comma B का ए कॉमा बी के साथ रिलेशन खेलता हूँ। ए कॉमा बी को मैं ए कॉमा बी के साथ रिलेट करता हूँ। बोलो हाँ। तो क्या रूल होता है? ए इंटू बी
Yes sir
bracket में बी प्लस ए यानी ए प्लस बी बोलो हाँ।
yes sir
Equal to A into B और ब्रैकेट में कोने वाले का सम ए प्लस बी बोलो हाँ। दोनों इक्वल आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
R
मतलब खुद के साथ संबंध बना रहा है कि नहीं बना रहा है? मतलब ए भी खुद के साथ संबंध बना रहा है। बना रहा है ना?
Yes sir.
अब एक काम करिए, एक बार ए बी ले लीजिए, एक बार सी डी ले लीजिए और एक बार सी डी ले लीजिए, एक बार ए बी ले लीजिए, दोनों में रिलेशन बनाइए। एक बार ए बी सी डी में बनाइए और एक बार सी डी ए बी में बनाइए। दोनों को बना करके देखिए क्या उल्टे पुल्टे तरीके से दोनों इक्वल आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं।
sir सम्मित चेक करना है या फिर संक्रामक?
भैया सतुल्य बोला, तुल्यता संबंध बोला है।
तीनों क्या सर?
तीनों।
A comma B और C comma B.
Sir सम्मित में आ रहा है A square plus two B और equal to B square two A.
हाँ? क्या किया?
Sir A square two B
अरे कहाँ स्क्वायर स्क्वायर आ गया? क्या अरे तुम पूरा क्यों खोल डाले यार उसको यार?
sir A B और बी।
चलो पूरा भी खोल डालो, कोई बुरी बात नहीं है।
Sir A B और सी डी का करने पे ए डी ब्रैकेट में B plus C equals to B C D.
हाँ ठीक है, और C D A भी करो।
C D
और सी डी ए भी, भाई ए बी सी डी और फिर सी डी ए बी
हो गया ना सर?
बराबर है?
No sir.
क्यों नहीं आया?
होंगे सर दो मिनट।
अच्छा सी डी ए बी एक बार करना
हम्म।
बराबर है सर।
है?
यस सर।
नहीं बन रहा क्या?
बन गया सर बराबर आ गया।
देखो भैया स्क्रीन पे देख लो। ए बी सी डी है A B A D B plus C A के साथ आएगा डी और बीच में बी प्लस सी ये डी कर लो भाई साहब। ठीक है ना? A D B plus C equal to B C A plus D पहला।
Yes sir.
ये किसका आ गया?
A B C D.
A B C D का।
ठीक, अब सी डी ए बी का निकालो। अब सी डी ए बी का निकालेंगे, C D comma A B, तो क्या आता भाई साहब, C into B
Yes sir. B plus A.
D plus A equal to
Yes sir. D A
D A
C plus B.
C plus B, ठीक है ना, D A C plus B.
Equal नहीं आ रहा।
अच्छा,
Equal ही नहीं है। डिजिट चेंज है।
क्यों, क्यों नहीं, क्यों नहीं है इक्वल भाई साहब, हमें तो दिख रहा है इक्वल है।
चेंज है बस।
डिजिट चेंज है तो नेचुरल नंबर में दो गुणे तीन करो, तीन गुणे दो करो, बात बराबर होती है ना।
है ना सर इक्वल है। यस सर इक्वल है।
यस सर
नेचुरल नंबर में अब इसी को B C into D plus A लिख दो,
इक्वल है सर।
है तो इक्वल। अब कैसा इक्वल चाहे तो नेचुरल नंबर है ना, डी ओ को डी ए को ए डी लिख तो सकते हो, तो दोनों आपस में बराबर ही तो हैं।
इक्वल है सर। है।
बी प्लस सी को क्या सी प्लस बी नहीं लिख सकते हो?
लिख सकते हैं।
चलो तो ये क्या हो गया, सममित।
सममित।
क्या हो गया, सममित हो गया। अगला संक्रमक, ये थोड़ा टिपिकल है। देखो भाई संक्रमक में तीन सेट मानने पड़ेंगे आपको। ए बी की रिश्तेदारी सी डी के साथ और सी डी की रिश्तेदारी ई एफ के साथ। तो ए बी की रिश्तेदारी सी डी के साथ देखोगे तो क्या बनेगा, A D B plus C equal to B C A plus D. बनेगा नहीं बनेगा?
Yes sir.
नंबर वन दे दो इसको कॉपी में, बहुत शॉर्ट में लिखा परीक्षा बोर्ड ने। और दूसरा नंबर लिखो, दूसरा है, दूसरा है C F D plus E equal to D E C plus F. बोलो यस की नो,
Yes sir.
Yes sir.
बन गया, ठीक है। अब बच्चों एक काम करो, ऊपर वाला जो रिलेशन बना है A D B plus C B B C A plus D, इन सब में ए बी सी डी से ऊपर वाले में डिवाइड कर दो। तो ए डी से ए डी कैंसिल हो गया पहले, बोलो हाँ, और बच क्या गया नीचे बी सी, बचा कि नहीं बचा?
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
अगर तुम्हें नहीं दिख रहा तो मैं तुम्हारे लिए कर देता हूँ। देखो ए डी ब्रैकेट में B plus C equal to B C bracket में A plus D divide by A B C D और इधर भी A B C D. A D से ए डी क्या हो गया कैंसिल, बोलो हाँ, B plus C upon B C, बचा कि नहीं बचा?
Yes sir.
Yes sir.
इसको मैं लिख सकता हूँ one upon C plus one upon B, बोलो यहाँ है ना, equal to one upon B C से B C cancel, one upon D plus one upon A.
A Agree sir.
Agree कि not agree? Number one दे दो इसको। अब इसी तरीके से आप जो है दूसरा रिलेशन जो है, दूसरा रिलेशन आप इसमें डिवाइड करेंगे, ये है सी एफ वाला, बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
तो इसको यदि आप डिवाइड कर देंगे सी एफ में सी डी ई एफ, तो one upon E plus one upon D equal to one upon F plus one upon C बचेगा कि नहीं बचेगा? बोलो बचेगा कि नहीं बचेगा?
Yes sir.
जबरदस्ती नीचे वाले को भी डिवाइड कर दिया सी डी ई एफ से दूसरे रिलेशन में, जो दूसरा संबंध है उसको समीकरण एक, वो तो छोड़ दो उसको, नंबर वन छोड़ दिया उसको।
क्या कर दिए? सर समीकरण एक के बाद क्या करें?
दूसरा वाला।
अब दूसरे वाले को पकड़ लिया, ये जो दूसरा वाला, ये वाला, इसको पकड़ करके डिवाइड कर दिया, हाँ या ना।
यस सर उसको डिवाइड यस सर वही आया।
अब समीकरण एक और दो को जोड़ दो, एक और दो को क्या कर दो, जोड़ दो।
जोड़।
तो देखो सी बी ई डी और डी ए एफ सी आया,
Yes sir.
Yes sir.
One upon सी से one upon C cancel, one upon C से one upon C,
Cancel.
Cancel.
One upon D से one upon D
Cancel.
Cancel.
cancel, इधर वाले में बी ई और इधर वाले में कितना ए एफ। चलो इसको सिंप्लीफाई करो। देखो हमारी, हमारी कोशिश क्या थी, हम रिलेशन किसमें किसमें लेके आए, सी डी में और ई एफ में, A B A sorry A B में और ई एफ में, ए बी में और E F में, मतलब हमको ए बी ई एफ चाहिए।
E F.
क्या चाहिए, A B E F.
E F.
तो देखो इससे डी कट गया, सी कट गया, ये बीच के बंदर कट गए ना। हाँ इसको देखो सॉल्व कर लो, E plus B upon B और ये हो गया, बोलो हाँ है ना। और A F B plus C equal to B E A plus F हो गया, यही प्रूफ करना था, हो गया कि नहीं हुआ? आता है यह एक तुल्यता संबंध है। क्या नहीं आया समझ में?
आ गया।
चलो हाँ भाई
आ गया।
आ गया समझ में। अगला क्वेश्चन करने की कोशिश करें। प्रश्न क्रमांक चार, पहले आपको मौका दे रहा हूं, फिर ना बने तो मैं बताऊंगा। ये क्या कि अच्छा था, वन वन ऑन टू
हाँ सर यही चल
सर कर लिया।
नहीं बन रहा।
तो मतलब एकाकी आच्छादक और बहु एकाकी ये सब
बेसिक।
चलो देखो ये इस, इसका कंसेप्ट बता दूं कि एक का मतलब क्या होता है ना।
बता जैसे कंसेप्ट क्या है। तो
आपने पापा बेटे का
देखिए एकाकी का मतलब होता है एक इनपुट और एक आउटपुट। ये देखिए, ये x1 है, x1 के करस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या निकलेगा?
Y
Y1 और x2 के करस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या निकलेगा? एक एक ही प्रूफ करने के लिए कंडीशन ये चलती कि हम बोलेंगे कि दो आउटपुट इक्वल हैं, यानी y1 equal to कितना?
Y
y2, है ना? दो आउटपुट क्या है? इक्वल।
equal
तो अगर दो आउटपुट इक्वल हैं और वाकई में अगर ये एक एक ही है तो आप प्रूफ करोगे कि देखिए भैया दो आउटपुट अगर इक्वल थे तो दोनों इनपुट भी क्या निकल आए? एक।
equal
मतलब अगर पापा दोनों सेम है तो पक्के उनके बेटे भी क्या होंगे?
same है
सेम। मतलब एक ही पापा का एक ही बेटा।
एक ही
तो पहली चीज़ तो ये आपको साबित करनी है।
yes
बोलो आया समझ में कि नहीं आया? अगर पापा डबल रोल है तो बेटे का भी क्या है?
double role
double role. समझ में आया ना? तो वो दोनों बेटे मर्ज हो जाएँगे, एक हो जाएँगे, तो पापा भी मर्ज होके क्या बन जाएँगे? एक बन जाएँगे। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको हर बार यही पुट करना है एक एक ही में कि अगर y1 one equal to y two equal to x one equal to x two. अब जैसे यहाँ पर आपके पास क्वेश्चन है f x equal to one upon x है कि नहीं है?
yes
तो क्वेश्चन है y equal to one upon x, ठीक है। अब मान लीजिए x1 के लिए, x1 के लिए आउटपुट आएगा y1, तो y1 equal to one upon कितना?
X one
x1, और y2 equal to कितना? One upon x two.
X two
अब आप कंडीशन दिखाओ कि पापा इक्वल है, यानी y1 equal to कितना?
Y
y2, यानी one upon x one equal to one upon x two, हाँ या ना? क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर एक्स वन इक्वल टू कितना हो गया? यानी पापा इक्वल है तो बेटा भी क्या है?
equal
equal है। मतलब फंक्शन क्या हो गया? एक एक ही। क्या आ गया फंक्शन?
एक एक फिर ये f x equals to three
एक एक ही। नहीं आया समझ में? अरे ये तो क्वेश्चन दिया था ना राजा, तुम कंफ्यूज हो गए, क्वेश्चन देखा ही नहीं तुमने। ये देख लो, ये देखो question f x equal to one upon x, उसी को तो मैंने सॉल्व कर दिया।
अच्छा sorry yes yes
बोलो हाँ, question है ना f x equal to one upon x, उसी को मैं जाके वहाँ पे सॉल्व करने लग गया।
yes
बोलो हाँ जी। तो अब मैं एक्स वन एक्स टू लेता हूँ, बट इसने पगले ने यहाँ पे एक्स और वाई ले रखा है।
yes
मैं तो हमेशा कहता हूँ एक एक्स वन ले लो और एक क्या ले लो?
x two
x to, हाँ या ना? और डिक्लेयर घोषित करोगे कि दोनों के पापा इक्वल हैं, यानी f x one equal to f x two.
f x two
ये देखो f x one equal to f x two आपने डिक्लेयर कर दिया कि दोनों के आउटपुट इक्वल हैं। अब दोनों के आउटपुट इक्वल हैं तो एफ एक्स इक्वल टू कितना? वन अपॉन एक्स, तो ये हो जाएगा one upon x one equal to one upon x two. Solve करने पर आएगा क्या? X one equal to x two आ गया।
X two yes
मतलब दोनों बेटे एक ही हैं, अगर दोनों पापा एक हैं तो दोनों बेटे एक हैं। इसका मतलब फंक्शन क्या हो गया? वन वन।
सर
sir
कैसा हो गया?
जो पा
अभी आपने जो सॉल्यूशन किया रहा वो स्क्रीन सर स्क्रीनशॉट लेना
हाँ हाँ, दोनों सेम है, यही है बेटा, कुछ
सर जो फंक, फंक्शन है वो पापा है।
ये लो।
सर ये वाला नहीं जो अभी अभी लास्ट क्वेश्चन
फंक्शन पापा नहीं है, फंक्शन चक्की है।
फंक्शन क्या है?
कैसा सवाल पूछ रहे हो?
वो ये बोलना चाह रहे जैसे इसमें
ये लो।
नहीं सर
रेंज शैडो में इन वर्ड यूज़ कर रहे हैं उसको कि अपन किसको क्या मान
बेटा
सर एफ़ एक्स मतलब फ़ंक्शन फ़ंक्शन अपन को बता रहा है कि क्या करना है।
फ़ंक्शन।
मतलब समीकरण दिया है।
हाँ। फ़ंक्शन में इक्वेशन दी गई है। एफ़ एक्स कहलाता है आउटपुट और एक्स कहलाता है इनपुट, ठीक है?
एफ़ एक्स कहलाता है।
आउटपुट एक्स जो मिलता है, जो वाई होता है इनपुट हाँ।
आउटपुट मतलब जो मिलता है। और एक्स कहलाता है इनपुट। यही सब तो नहीं पता है।
ठीक है?
मतलब एक्स की वैल्यू रखेंगे तो एफ़ एक्स की वैल्यू।
एफ़ एक्स मिलेगा। एक्स की वैल्यू रखेंगे तो एफ़ एक्स मिलेगा। और वन वन का कंसेप्ट ये है कि एक इनपुट के बदले में एक आउटपुट। मतलब अगर एक्स सेम अगर एक्स दोनों सेम है तो वाई भी दोनों क्या होंगे? सेम होंगे। तो हम यहाँ पे दो वाई सेम लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि भैया दो वाई जो सेम थे उन पर दो एक्स भी क्या है? सेम है। If y one equal to y two तो x one equal to x two. समझ में आया? क्लियर है? अब देखो भाई साहब, अब देखो क्या है ऑन टू। ऑन टू का मतलब क्या होता है याद है? छा गए, बताया था मैंने क्लास में, आच्छादक।
यस अच्छा।
ऑन टू का मतलब आच्छादक, मतलब अगर हर बेटे के लिए एक पापा मौजूद है तो हर पापा के लिए एक बेटा भी मौजूद होगा।
राम रावत
मतलब हर एक्स पर अगर आपको वाई मिलता है तो हर वाई पर क्या मिलेगा?
एक्स मिलेगा।
एक्स। बट एक्स पर वाई के लिए सीधा फ़ंक्शन काम करेगा एफ, बट वाई पर एक्स लाने के लिए उल्टा फन फ़ंक्शन काम करेगा एफ इनवर्स। क्या काम करेगा?
एफ़ इनवर्स
क्योंकि पेट कि बेटे से पापा तक पहुँचने के लिए अगर एफ काम कर रहा है तो पापा से बेटे तक पहुँचने के लिए क्या काम करना पड़ेगा? एफ इनवर्स। समझ में आया? कोई दिक्कत? दिक्कत? चलिए देखिए,
सर एफ़ इनवर्स मतलब एक के बटे में कर देंगे।
करते ना, वो तो क्वेश्चन के हिसाब से होगा ना बेटा। तो जैसे अपने पास क्वेश्चन है y is equal to one upon x, बोलो हाँ, ये फ़ंक्शन क्या देता है? ये फ़ंक्शन देता है बेटे पर पापा, x क्या है? बेटा, और y क्या है? मतलब x input पे y output दे रहा है। बोलो हाँ, हमें क्या चाहिए? पापा पर बेटा, पापा पर बेटा। तो भैया y को नीचे ले आओ, वन अपॉन वाई, और ये क्या बचेगा?
X yes
x, हाँ या ना? मतलब x की वैल्यू, बेटे की वैल्यू पापा के टर्म्स में क्या हो गई? One upon y, one upon y हो गई कि नहीं हुई?
Y yes sir
clear हुआ कि नहीं हुआ?
Y is equal to not zero.
बता रहे हैं सुनो तो। हाँ, y is not equal to zero, वो ठीक है। आप देखिए y is equal to one by x है, तो x equal to one upon y हुआ कि नहीं हुआ?
Yes
चलिए अब अपने पास आपको पता है कि जो फ़ंक्शन है वो है एफ एक्स इक्वल टू कितना? One upon x, f x equal to one upon x. अब मैं देखिए एफ ऑफ एक्स की जगह मैं खिला रहा हूँ कितना? One upon y, one upon y, क्योंकि एक्स की वैल्यू क्या है?
Y
One upon y.
Y
One by one upon y, answer कितना आ गया?
Y
Y आ गया।
यस।
हाँ, वन अपॉन वाई क्या है? बेटा है कि नहीं है?
ये भूल गए फिर से तुम लोग।
Yes sir yes
Yes sir बेटा।
वन अपॉन वाई क्या है बेटा? और वाई क्या है? पापा। मतलब हर बेटे पर क्या मिल रहा है?
पापा।
पापा। हर बेटे पर क्या मिल रहा है? पापा। इसलिए फ़ंक्शन क्या होगा? ऑन टू। नहीं आया समझ में अभी भी? फिर से देखो, ये क्वेश्चन प्रैक्टिस का विषय है भाई। देखिए आपके पास जो है फ़ंक्शन है f x equal to one upon x,
कोई दूसरा क्वेश्चन
सर
बहुत ढेर मिलेंगे अभी। हाँ
मैं ये कह रहा हूँ
क्वेश्चन उठा लीजिए।
हाँ
जैसे आप एक बेसिक बता दीजिए उसका हम लोग स्क्रीनशॉट ले लें और घर जाके पाँच सात क्वेश्चन का
हाँ, देखिए देखिए देखिए, एक ऑन टू वाले का बेसिक एक ठो नहीं है। ऑन टू में डोमेन और रेंज का पंगा है। ऑन टू का मतलब क्या होता है? ऑन टू का मतलब होता है कि जितने भी यहाँ पर, ये क्या कहलाता है? कोडोमेन। क्या कहलाता है?
कोड
जितने भी यहाँ पर आए थे बाराती लोग, सब में वरमाला डल जाए। याद आई मेरी बात?
Yes sir
याद आया? तो कोडोमेन इक्वल टू रेंज, जो कोडोमेन है वही क्या बन जाए, तो होता है ऑन टू।
रेंज
अब रेंज निकालने का कोई एक तो मेथड है नहीं, रेंज निकालने के पचासों मेथड हैं, रेंज निकालने के पचासों मेथड हैं। तो भैया अब क्या किया जाए? रेंज निकालने के पचासों मेथड हैं, तो
सर रेंज जो होती है वो इनपुट होती है।
नहीं, रेंज आउटपुट होती है।
रेंज आउटपुट होती है।
हाँ,
कोडोमिनेंट
नहीं वो भी नहीं।
तो अगर रेंज जो है कोडोमेन में आ जाए इक्वल, इसका मतलब फ़ंक्शन क्या होगा?
अच्छा
ऑन टू होगा, आच्छादक होगा। एग्जाम के एक दिन पहले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कंसेप्ट नहीं पूछे जाते, वैसे मैं बता दूँ। अब तुम कंसेप्ट पूछोगे एक दिन पहले, भाई डाउट्स बताओ कि ये वाला क्वेश्चन डाउट है, अब कहो ये चैप्टर ही डाउट है।
सर दिक्कत तो ऐसे ही है ना।
अब तुम कह दो ये चैप्टर ही डाउट है, तो उसमें कोई क्या कर ले।
नहीं स्कूल में चल रहा है सर मतलब लगे ही नहीं
ये क्या है?
तो सर
रहा कि पिछला पूछ ले आप।
सर कारण ये है जो आप स्कूल में पढ़ाते हैं हम लोग घर में आके पूरा कर देते हैं तीन दिन बाद भूल जाते हैं।
हाँ बताइए। वो एक, वो एक, वो एक
सर बता रहा हूँ जितने पढ़ाए हैं तीन कॉपी भर चुकी हैं।
अच्छा ये अभी ये समझ में आया कि नहीं आया वाला क्वेश्चन? ये नहीं आया?
हम लोग तो सर तो पाँच हजार
देखो y is equal to one upon x है, सुनो बेटा, y is equal to one upon x, x मतलब क्या है? बेटा, और y क्या है?
डेटा
पापा। बोलो यहाँ पर बेटे पर कौन निर्भर है? पापा। और जब यहाँ पे x ले आओगे तो x equal to कितना? वन अपॉन वाई। मतलब यहाँ पर बेटा, पहले देखो बेटे पर पापा निर्भर था, अब पापा पर कौन निर्भर है? बेटा, ठीक है ना।
मतलब एक तरीके से ये बेटा हो गया। अब देखिए, और ये पापा पर निर्भर है। अब अपने पास जो फ़ंक्शन है, वो f x is equal to है वन अपॉन कितना? एक्स है कि नहीं है? मैं यहाँ पर डालता हूँ फ़ंक्शन की वैल्यू। एक्स की वैल्यू कितनी है मेरे पास? One upon y, one upon y.
Y
तो f one upon y is equal to one upon one by y. तो f one upon y equal to कितना आया? Y. F one upon y equal to y. F one upon y equal to y मतलब हर एक्स पर, हर किस पर? एक्स पर क्या मिल रहा अपन को?
वाई
वाई मिल रहा है, ठीक है ना। इस प्रकार y belongs to R के लिए one upon y belongs to R और वन अपॉन वाई पर, हर वन अपॉन वाई पर अपन को y मिल रहा है। इसका मतलब y पूरा का पूरा डोमेन, कोडोमेन कवर हो जाएगा, पूरा का पूरा कोडोमेन कवर हो जाएगा। तो हो गया, ये आच्छादक है क्योंकि range equal to codomain, range equal to codomain. इस फ़ंक्शन की रेंज कितनी है भाई सब देख लीजिए, आर रेंज कितनी आई है? आर आई है।
प्रांत परिसर और सह प्रांत थोड़ा सा होता है।
प्रांत, परिसर और सहप्रांत। देखिए,
बहुत कठिन है।
जो आप किसी फलन को इनपुट देते हो, जो जो दे सकते हो, उसके इनपुट का कलेक्शन है प्रांत। उसके इनपुट का कलेक्शन क्या है?
प्रांत।
आउटपुट। जैसे तुम लेके गए गेहूँ, चावल, आना, आटा, ये सब लेके गए, ये प्रांत है। जो जो आउटपुट मिलेगा वो कहलाएगा परिसर। क्या कहलाएगा? परिसर। मगर तुम जिन चीजों में से आउटपुट छांटते हो वो कहलाता है सहप्रांत। क्या कहलाता है? सहप्रांत। वो क्या कहलाएगा? सहप्रांत। मतलब सहप्रांत में से परिसर छांटा जाएगा, सहप्रांत में से परिसर छांटा जाएगा। परास सहप्रांत में से, सहप्रांत को कोडोमेन बोलते हैं, कोडोमेन में से आपका रेंज छांटा जाएगा। अब अगर कोडोमेन रेंज के इक्वल हो जाए, मतलब जितने लोग स्वयंवर में गए थे सबकी वरमाला पड़ जाए, तो वो क्या कहलाएगा? ऑन टू फ़ंक्शन। क्या कहलाएगा? ऑन टू यानी कि आच्छादक। ऑन टू यानी आच्छादक।
सर जो सह प्रांत और परिसर थोड़ा बताइए।
सहप्रांत क्यों? परिसर, परिसर को परासे ही बोलते हैं, रेंज बोलते हैं ना।
हाँ।
हाँ ठीक है। सहप्रांत मतलब कि जैसे मान लो स्वयंवर में पचास लोग गए तो पचास लोग सहप्रांत वाले हैं। पचास लोग क्या हैं? सहप्रांत वाले हैं। अब वरमाला केवल कितने कितने लोगों को पड़ी? दस लोगों को। कितने लोग को? दस लोग की। तो वो दस लोग रेंज में आ गए, वो परिसर में आ गए।
वो परिसर में आ गया।
तो पचास पूरे कौन से हैं? सहप्रांत हैं।
प्रांत।
और रेंज में कितने आए? दस।
प्रांत।
सर जो लोग वरमाला डालेंगे वो
प्रांत का एक होंगे। प्रांत जो लोग वरमाला डालेंगे वो ना प्रांत होंगे। दूल्हा तो परिसर में आएगा,
यस सर।
परास में आएगा दूल्हा, ठीक।
सर दूल्हा मंगलसूत्र नहीं गया तो।
बाराती सह प्रांत।
हाँ, बाराती सह प्रांत में।
छोटे दूल्हे कहलाते।
हाँ।
ठीक है, आ गया समझ में।
अच्छा।
चलिए और और क्वेश्चन देखिए कौन सा नहीं बन रहा।
मेरे को
सर प्रांत में आएँगे ना।
और क्वेश्चन देखिए कौन सा नहीं बन रहा। उसका अगला क्वेश्चन देखिए सभी लोग, पांचवा नंबर, छठवां नंबर।
आ गया। के बराबर।
हाँ ये जो क्वेश्चन है, छठवां क्वेश्चन, ये अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आपके फंडे और ज़्यादा क्लियर हो जाएँगे प्रांत के सहप्रांत की, ये ज़्यादा मतलब बढ़िया क्वेश्चन है।
सर ये डैश है कि माइनस है?
माइ माइनस कहाँ पर?
माइनस। रियल
R minus three, real number में से थ्री हटा दो।
और एक
अच्छा।
प्रश्न
ये
वो नहीं कर पाते वो
सर प्रश्न बैंक पढ़ा दिए उसी से
आप बताओ मेरे को ना कहाँ से कौन सा चीज़।
ये सर लाल दिमाग खराब हो जाता है। तो सॉल्यूशन का है? सामने सॉल्यूशन बैठा है
हाँ जो भी डाउट हो बताओ।
सर मेरे को तो कुछ नहीं है।
अरे किसी ने
तो बुला ली इसलिए मैं आ गया।
कौन? कौन बुला लिया?
बोले क्या डाउट तेरे कौन
आ गया आ गया।
कौन बोला?
बोला रहा भाई आने का?
कौन बोला?
कोई नहीं तेरे को कोई नहीं बोला रहा।
गणित की प्रश्न बैंक डिलीट कर दिए। गणित की प्रश्न बैंक डिलीट कर दिए।
देखो पहले इस क्वेश्चन को देख रहे हो, पहले इस क्वेश्चन की फीलिंग पकड़ो। सिद्ध कीजिए कि नीचे परिभाषित फलन n से n में, तो एक फलन दिया गया है, ये तुम्हारे लिए मैंने पहला डोमेन बनाया n और दूसरा डोमेन फिर बनाऊँगा n।
यहाँ देखना लॉजिकल का क्या
हाँ।
अच्छा अच्छा कोई नहीं सकता
ये नेचुरल नंबर है और ये भी नेचुरल नंबर है। बोलो हाँ। है ना जी? पहला फ़ंक्शन एन है, दूसरा भी एन है और इसके अंदर जो इनपुट है उनका नाम क्या है? एक्स है। क्या नाम है इनका?
X
x है। अब एक्स अगर विषम है तो विषम नंबर के लिए आउटपुट क्या बन रहा है? एक्स प्लस one तो चलो पहला विषम नंबर नेचुरल नंबर में क्या होता है?
X plus one
वन होता है।
one
तो वन के लिए वन प्लस वन बोलो क्या मिलेगा? टू मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
yes
Yes sir.
अच्छा अगला विषम आएगा थ्री। थ्री के लिए क्या मिलेगा?
Sir divide
three plus four yes sir
four मिलेगा। हाँ या ना? कहाँ डिवाइड यार? तुम्हें कहाँ डिवाइड दिख गया यार? कहाँ दिख गया तुम्हें डिवाइड?
sir ये क्वेश्चन सर ये है ना क्वेश्चन आप कौन सा कर रहे हैं?
अरे
अच्छा ये दूसरा सवाल है।
ये है सर जो उसमें।
हो गया ना तो सर।
हाँ सर मतलब कोई भी समझा दीजिए मैं
चलो ठीक है। चलो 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 चलो, नहीं सही है, दूसरा चलो ठीक है, उसमें मन लग गया, सही बात है।
मन लग गया उसमें।
कोई नहीं, उसको समझ लो पहले, फिर ये कर लेंगे। सही बोल रहे हो। चलो देखो तो वन पे टू मिल गया, बोलो हाँ। सुनो सुनो मेरी बात सुनो। मिल गया? अब एक विषम जितने हैं, विषम पर आपका आउटपुट जितना दे रहे हो, जितने भी नंबर विषम है तो विषम पर आंसर सम आ रहा कि नहीं आ रहा है?
Yes Sir.
Yes sir. Yes sir.
और सम पर दो दोगे तो क्या मिलेगा? एक देगा कि नहीं देगा?
सम पर विषम विषम
सम पर क्या मिलेगा? विषम मिलेगा, बोलो हाँ।
मिलेगा।
मतलब एज ए इनपुट के तौर पे सारे इनपुट सारे सम और सारे विषम कवर हो गए कि नहीं हुए?
हो गया
इनपुट में अरे विषम भी ले लिया, सम भी ले लिया तो कवर हो गए कि नहीं हो गए?
हो गया।
मतलब सारे इनपुट कवर हो गए कि नहीं हो गए? तो इनपुट में सारे नेचुरल नंबर आ गए कि नहीं आ गए? नेचुरल नंबर यानी कि प्राकृत संख्याएँ, सबकी सब आ गई। हर इनपुट के लिए जब विषम लेते हो तो आंसर सम मिलता है, और जब सम लेते हो तो
विषम।
विषम मिलता
एक ही आंसर आ रहा है कि दो दो आंसर आ रहे हैं?
एक
एक ही आ रहा
एक ही आ रहा है तो एक एक ही हुआ कि नहीं हुआ?
यस सर
एक के लिए
एक के लिए एक आ रहा ना तो आंसर क्या होगा?
एक एक अच्छा
एक एक ही, ठीक है ना? दूसरा, सम और विषम मिलकर के जितने बाराती आए थे वो पूरे निपट गए कि नहीं निपटे?
हाँ
क्योंकि जब सम दिया तो विषम मिला और विषम दिया तो सम मिला, हाँ या ना?
सर यस सर
तो उनके रूप में सारे बाराती निपट गए कि नहीं निपटे? निपट गए ना? तो कैसा होगा? आच्छादक होगा कि नहीं होगा? तो ये एक एक ही भी है और आच्छादक भी है। बोलो, आया समझ में कि नहीं आया? कोई दिक्कत? हाँ। हाँ क्या समस्या है इसमें? बोलो, इसको तो देख करके बताओ।
नहीं
प्रश्न क्रमांक सात देखो परीक्षा बोध का। परीक्षा बोध का प्रश्न क्रमांक सात देखिए। परीक्षा बोध का प्रश्न क्रमांक सात देखिए। क्या दिक्कत है बताइए।
सर थोड़ा ये पॉइंट समझा दीजिए।
कौन सी?
एक्स वन विषम तथा एक्स टू सम है। X one plus
हम्म।
one equal x two minus one ये क्या है सर?
यदि x1
ये सर।
X वन और एक्स टू बराबर हैं।
sir इसका एंगल है।
यदि x1 विषम तथा x2 सम है।
सही बात है।
हाँ तो सही तो लिखा है। सर जैसे तीन लेंगे तीन और एक चार।
अरे ऊपर वाले का एक्स वन मान लो नीचे वाले का एक्स टू।
क्या ये सब हो जाएगा?
हाँ तो एक एक सम लोगे और एक विषम लोगे
एक्स टू सब
यस सर
तो जो दोनों का आउटपुट आएगा, उनका डिफरेंस कितना आएगा?
वही सर।
दो आएगा।
ऊपर देखा नहीं रहा मैंने।
ठीक है ना? यदि x1 विषम तथा x2 सम है तो x1 plus one equal to x two minus one ठीक है? बट मैं कहूँगा कि भैया ये जो है, आप इस तरीके से आप इस तरीके से मत लगाइए इसको। आप इस तरीके से देखिए कि यदि दोनों नंबर आपके पास विषम है, मान लीजिए दोनों नंबर आपके पास विषम है, दोनों नंबर कौन कौन से हो गए x1 और x2 एक बार आप x1 x2 दोनों विषम पे ले लीजिए तो x1 तथा x2 दोनों विषम है।
Yes.
तो यदि दोनों नंबर विषम है x1 x2 तो विषम के लिए क्या बनेगा फ़ंक्शन x plus one क्या बनेगा फ़ंक्शन x plus one तो x1 के लिए बनेगा x1 plus one और x2 और x2 के लिए बनेगा x2 plus x two plus one बेटा ना, दोनों विषम है, दोनों विषम है।
One. X two
अब मैं कह रहा हूँ कि दोनों के आउटपुट इक्वल हैं तो देखो दोनों के आउटपुट अगर इक्वल हो गए तो आंसर कितना आ गया? X one equal to x two मतलब दोनों के इनपुट भी क्या हो गए?
X two
इक्वल हो गए, बराबर हो गए।
बराबर।
तो यदि आउटपुट इक्वल है तो इनपुट भी इक्वल है, इसका मतलब फलन कैसा होगा? एक एक ही होगा।
Yes sir
अब सम के लिए अलग ले लो, आप सम के लिए क्योंकि फ़ंक्शन x minus one है तो आप x minus one लेके कर दो, कोई प्रॉब्लम?
दो और एक तीन चार यहाँ चार लेंगे।
हाँ जी, क्या समस्या और बताइए। हाँ वो वाला क्वेश्चन जो आप पूछ रहे हैं, चलें उस पर हम्म। देखिए क्वेश्चन को पहले आप रिलेशन फ़ंक्शन का क्वेश्चन आया है तो पहले आप इसको डायरेक्टली भाषा पे मत लेके जाओ, पहले आप इसको अपने नंबर्स पे लेके जाओ तो आप थोड़ा सा कॉन्फिडेंस कमा लोगे। अगर आप डायरेक्टली भाषा पे लेके जाओगे इस क्वेश्चन को तो तुमको लगेगा हे भगवान क्या हो रहा है। अब आइए देखिए क्वेश्चन को पहले मैं भाषा पे लेके जा रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि समस्त एन नेचुरल नंबर के लिए अगर एन विषम है तो आउटपुट आ रहा है n plus one by two और सम है तो आउटपुट आ रहा है कितना? एन बाई टू। ले भैया बना लो कुछ थोड़े बहुत, ध्यान दो भैया जी।
ये भी एन है, ये भी एन है।
वन प्लस वन का
दो मैंने ले लिए,
दो एक
बताइए, पहला भी एन ले लिया, दूसरा भी क्या ले लिया?
Yes sir. N.
N ले लिया। अब देखो एन विषम है, पहला विषम नंबर बोलो एक।
एक
यस सर
एक प्लस एक बटे दो, एक प्लस एक बटे दो मतलब एक पर इनपुट क्या मिला?
एक
एक।
एक मिल गया मिल गया?
यस
चलो अब देखो दो बटे दो, हाँ।
नो सर विषम लेंगे ना।
अरे भैया अगला नहीं नहीं अब अब एक सम के लिए एक विषम के लिए, चलो विषम के लिए बोल रहे हो, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, विषम ले लो।
ठीक।
तीन, बोलो तीन पर तीन प्लस एक बटे दो यानी कितना आया?
तीन। दो आया।
दो आया। तो तीन प्लस तीन पर कितना मिला बोलो?
दो।
दो, ठीक है ना? हाँ अब आगे मेरा पाँच पाँच पर कितना मिलेगा? तीन मिलेगा, नहीं मिलेगा?
यस
यस सर।
पाँच पर तीन मिलेगा। अब कहानी ऐसी चलने दो, इससे अपन को कोई आपत्ति नहीं। अब सम ले लो, क्या ले लो? सम। दो ले लो, दो पर दो बटे दो कितना हुआ?
एक।
एक। दो बटे दो कितना हुआ?
एक
एक। तो ये देखो दो पर भी आउटपुट क्या मिल रहा?
नहीं।
एक। यहाँ पे समझ में आ गया कि ये वन वन नहीं है, ये मैनी वन है।
मैनुअल।
कैसा है ये? मैनी वन, मतलब एक एक ही नहीं है, बहु एक ही है, है ना? क्या यह एक एक ही आच्छादक है? नहीं,
नहीं।
नो।
बिल्कुल नहीं आएगा। अब देखो भैया, आप ले लो एन, अगला सम संख्या ले लो, कितना?
चार
चार ले लो। चार का कितना आएगा?
चार।
दो दो
चार का आधा दो। चार का आधा कितना आएगा?
दो।
दो
दो आएगा। चार का आधा दो आएगा। छह का आधा कितना आएगा?
तीन।
तीन।
तीन आएगा। तो एक चीज आप देख रहे हो, क्योंकि आच्छादक तो हो रहा है क्योंकि सारे के सारे नेचुरल नंबर कवर हो रहे हैं, मगर एक एक ही नहीं है, क्योंकि दो जगह आप जो है दो आउटपुट आपके एक ही इनपुट पे आ रहे हैं, सॉरी एक आउटपुट दो ही इनपुट पे आ रहा है।
अच्छा। यस।
जैसे आपने देखा वन आपका मिल गया कहां पर, वन पर भी मिला और टू पर भी मिला, समझ गए ना? तो चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। देखो भाई साहब, ये देखो जो मैंने बात बताई उसी को शो कर दिया इसने कि वन का जवाब वन मिल रहा है एक पर भी और दो पर भी, इसलिए कभी भी क्या है, मतलब एक और दो के इनपुट के दोनों बच्चों के एक ही पापा, दोनों बच्चों के,
एक ही बार
एक ही बात
तो ये वन वन नहीं होगा, अतः ये एक एक ही फलन नहीं है।
नहीं।
अब क्या दिक्कत है भाई साहब बताइए।
इसमें कुछ नहीं
सर ये जो अपन सारणी बनाए हैं अभी उसमें से प्रांत से प्रांत थोड़ा सा बता दीजिए।
हाँ देखिए भैया, प्रांत सह प्रांत, अब इस क्वेश्चन में जो प्रांत है वही सह प्रांत, प्रांत तो खैर ये है, प्रांत तो ये है इनपुट ऑल नेचुरल नंबर।
पूरा।
हाँ प्रांत क्या है?
Yes sir.
इनपुट ऑल नेचुरल नंबर, और सह प्रांत भी क्या है? नेचुरल नंबर। क्यों है सह प्रांत नेचुरल नंबर? ये देखो प्रांत सह प्रांत यहां से पता चलता है, यहां से पता चलता है प्रांत सह प्रांत, ये जो दिया है पहला होता है प्रांत और जो दूसरा होता है ये क्या होता है? सहप्रांत। फलन हमेशा कहाँ से कहाँ तक डिफाइन होता है? प्रांत से लेके सहप्रांत में। अब बात आती है रेंज की, अब बात आती है रेंज की।
रेंज
ये देखो, ये इतने जो बाराती आए हैं कूद कूद करके एन, क्या इनमें सबको वरमाला पड़ी कि नहीं पड़ी?
सभी को पता
सबको पड़ गई। मतलब जो सहप्रांत है वो क्या बन गया? रेंज बन गया। क्या बन गया?
रेंज।
रेंज।
दो लड़की एक लड़का।
समझ में आया कि नहीं आया?
यस सर यस
समझ में आया कि नहीं आया? इसलिए सबके सब क्या हो गया? ऑन टू हो गया। क्या हो गया?
सर दो लड़की एक लड़का।
ऑन टू। हाँ, दो लड़की एक लड़का, मैनी वन है। समझ गया ना? मैनी वन क्लियर हो गया?
Yes sir.
चलो
क्या दिखाई दे रहा है?
रा, राजस्थान की घटना।
चलो आ गया समझ में ना? कोई दिक्कत बच्चों? हाँ, अब भैया देखिए, अब इसके बाद करना है अपन को वन वन तो मैनी वन हो गया ना शो कि नहीं हुआ?
यस सर हो गया।
बोलो।
Yes sir.
हाँ, अब मैनी वन के लिए, अब मैनी वन के बाद में आपको ये शो करना है कि ये फंक्शन कैसा है, ऑन टू है। तो या तो आप इसी तरीके से दिखा करके जो मैंने डिब्बे डिब्बी बनाए हैं इसको थोड़ा सा बता करके कि हर इवन नंबर और ऑड नंबर हर नंबर का आउटपुट हो रहा है, बन रहा है, तो ऐसे शो कर सकते हो। नहीं तो एक अपने मन से कोई भी नंबर ले लो। ये देखो, अपन ने नंबर ले लिया two R plus one, two R plus one यानी कि विषम, टू आर प्लस वन यानी कि विषम।
विषम यस सर
बोलो हाँ। अरे दो के गुणे से एक ज़्यादा विषम ही तो होता है, तो विषम के लिए कौन सा फंक्शन लगाओगे?
Yes sir.
देखो भैया, विषम वाला, बोलो हाँ है ना,
विषम वाला।
Yes sir.
Plus one by two two
N plus one by two, तो two R plus one by two, बेटा फोर आर प्लस वन ले लो उसके ऊपर, टू आर प्लस वन नहीं, फोर आर प्लस वन. अच्छा, फोर आर प्लस वन भी विषम होगा कि नहीं होगा बताओ?
Yes sir.
Yes sir.
होगा ना।
Yes sir.
हाँ।
फोर आर प्लस वन जो होगा वो विषम होगा, तो four R plus one plus one यानी four R plus two upon two solve करने पर कितना आ गया? टू आर प्लस वन। बोलिए हाँ है ना, to are plus one, मतलब कि आपने जो भी number four R plus one दिया है उसके आउटपुट में टू आर प्लस वन मिला है, जो कि एक विषम नंबर है।
yes sir one four R plus one भी तो विषम ही है।
फोर आर प्लस वन विषम होगा, हाँ ठीक है।
यस सर
तो विषम नंबर पे क्या मिल रहा है अपन को,
विषम।
विषम
और मिलना क्या चाहिए?
सम।
देखो जरा, देखो जरा, देखो जरा।
मिल रहा है।
अच्छा, विषम पे विषम पे विषम पे विषम ही तो मिलना चाहिए, क्या दिक्कत है?
विषम ही। Yes sir.
सम थोड़ा ना मिलना चाहिए भाई। एन की वैल्यू आप रख दो, हाँ
सर पाँच पे दो मिल रहा है।
पाँच पे एन की वैल्यू पाँच रखो, पाँच पर एक छः,
पाँच तीन हो गया।
पाँच।
पाँच प्लस एक छः, छः का आधा कितना हुआ?
यस सर
तीन हुआ ना।
ठीक है।
बोलो हाँ या ना?
यस।
तो ठीक तो है, क्या दिक्कत हो रही? सही तो है, एकदम सही है।
सर तीन पे दो मिल
हाँ, तीन प्लस एक चार, चार बटे दो बराबर दो।
तीन पे दो मिल रहा है। बटे दो बराबर।
सम
हाँ। क्यों मिल रहा है बताएँ? तीन पे दो क्यों मिल रहा है बताएँ? आपने जो नंबर माना है, वो क्या माना है? फोर आर प्लस वन.
वन।
जब फोर आर प्लस वन ले रहे हो तो पहला नंबर क्या सपोर्ट करेगा फोर आर प्लस वन को? फोर आर प्लस वन पे तीन आएगा तुम्हारा, कहाँ से आएगा तीन बताओ? चार के गुणज से एक ज़्यादा। चार का पहला गुणज क्या होता है?
चार।
चार।
चार का पहला गुणज क्या होता है?
चार
चार एक कम चार।
यस
और चार के गुणज से एक ज़्यादा, यानी चार एक कम चार प्लस एक कितना हुआ? पाँच हुआ।
पाँच
मतलब ये जो सपोर्ट कर रहा है वो कहाँ से सपोर्ट कर रहा है?
पाँच पाँच
चार के गुणज से, पाँच से।
Sir to are plus one से भी लेंगे तब भी तो
देखो टू आर प्लस वन में दिक्कत ये बन जाएगी, चलो टू आर प्लस वन देख लो। टू आर प्लस वन करके बता देता हूँ मैं। टू आर प्लस वन में टू आर प्लस वन विषम है कि सम है?
विषम।
विषम है। विषम में, अरे यार, विषम में हाँ ये अर्थिंग आ रहा हूँ उससे, मैं भी खेल रहा हूँ उसी के साथ इसलिए। हाँ टू आर प्लस वन में, टू आर प्लस वन में देखिए विषम नंबर है। अब विषम नंबर के हिसाब से देखिए क्या आना चाहिए, two R plus one plus one, हाँ two R plus one plus one, two R plus one plus one by कितना?
N plus one by two. Two R plus one.
to, यानी To are plus two यानी कितना आया? R plus one, R plus one.
Two. One.
मतलब आप जो भी नंबर लोगे आर प्लस वन नंबर आपको मिलेगा। अब टू आर प्लस वन में आर क्या था? सम भी था और विषम भी था, था कि नहीं था?
Yes sir.
To are plus में आर सम भी था और विषम भी था, और नेचुरल नंबर are था कि नहीं था?
हाँ। यस।
तो अगर कोई नेचुरल नंबर आर एग्जिस्ट करता है तो आर नेचुरल नंबर का अगला नंबर एग्जिस्ट करेगा कि नहीं करेगा? बोलो हाँ या ना।
Sir एक बार और बोल दीजिए।
आर नेचुरल नंबर प्राकृत संख्या था कि नहीं था? और अगर आर प्राकृत संख्या एग्जिस्ट कर रही है तो आर का प्राकृत संख्या का अगला नंबर प्राकृत संख्या प्लस एक एग्जिस्ट करेगा कि नहीं करेगा?
करेगा।
समझ में आ रहा है?
करेगा।
आ रहा है। तो मतलब आप कुछ भी लेंगे, आप कोई भी विषम संख्या लेंगे तो विषम संख्या के लिए एक नंबर एग्जिस्ट करेगा, वो इवन भी हो सकता है और, और वो ऑड भी हो सकता है। बोलिए हाँ या ना? तो टू आर प्लस वन के लिए आपका क्या आ गया? आर प्लस वन. मगर प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे ये नहीं पता चल रहा है कि ये विषम है या सम है। आया समझ में?
सर जैसे आर और आर क्या है सर यहाँ पर?
नेचुरल नंबर, प्राकृत संख्या।
सर ये
आर प्लस वन निकला क्या है?
आर प्लस वन ये निकला है कि आप कोई भी, आप कोई भी इसको विषम संख्या देंगे तो विषम संख्या के लिए आपके पास एक नेचुरल नंबर यानी कि प्राकृत संख्या आएगी, ये निकला है। कोई भी विषम संख्या देंगे तो ये प्राकृत संख्या आएगी, ठीक है।
Yes sir.
अब सम संख्या की बात कर लेते हैं। सम संख्या क्या है? टू are, बोलो हाँ।
Two R. Yes sir.
हाँ sir.
सम संख्या क्या है?
Two R.
Two
to are. सम संख्या क्या है?
Two R.
तो आंसर क्या आएगा? टू आर बाई टू।
One
अब बेटा सुनना सुनना, टू आर में आर क्या है?
आर कुछ भी है
नेचुरल नंबर।
natural
Yes sir.
Are क्या है?
natural
आंसर क्या बनेगा? Two R by two, two से टू कैंसिल, कितना हुआ?
L R.
आर। मतलब आंसर क्या मिला? नेचुरल नंबर मिला।
yes sir.
मतलब हर इवन के लिए भी नेचुरल नंबर मिल रहा है और हर ऑड के लिए भी नेचुरल मिल रहा कि नहीं मिल रहा?
Yes sir.
Yes.
देख रहे थे ना सारे के सारे सम वाले और विषम वाले दोनों एक ही में चिपके थे, नेचुरल नंबर।
Natural number.
इसलिए पूरा जो इसका कोडोमेन आएगा वो क्या होगा?
Yes.
नेचुरल नंबर। समझ में आया? जो इसका रेंज आएगा नेचुरल नंबर।
Sir n equals to two r plus one और फोर आर आर प्लस वन मान रहे हैं।
देखो फोर आर प्लस वन में तुम्हारे सामने क्लैरिटी और अच्छी आ रही है, फोर आर प्लस वन में तुम्हारे सामने क्लैरिटी और अच्छी आ रही है, बस स्पष्टता हो रही है, क्योंकि फोर आर प्लस वन की शुरुआत कहाँ से होगी? पाँच से, और फोर यानी ऑड।